Finally Baahubali the conclusion Hindi version में जो एक रिकॉर्ड बाहुबली पार्ट टू ने बनाया था दोस्तों, वो पठान ने तोड़ दिया है। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का बॉलीवुड स्पाई में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों देखा जाए तो इस वक्त बॉलीवुड में एक किस्म से खुशी की लहर है। यहाँ पर शाहरुख खान की जैसे ही फिल्म आई है वैसे ही ऐसा लगता है कि जितनी क्षतिपूर्ति रही है वो हो चुकी है 2022 की, जितना भी नुकसान रहा था बॉलीवुड के लिए, और एक के बाद एक, एक के बाद एक कुछ चंद फिल्में चली, उसके अलावा सारी की सारी फ्लॉप। लेकिन अब देखा जाए तो जनवरी में किंग की वापसी हुई और किंग ने साबित कर दिया कि उन्हें बॉलीवुड का किंग ऐसे ही नहीं कहा जाता, उसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है। तो यहाँ पर सेवियर का काम किया है एक किस्म से शाहरुख खान ने और बचा लिया। तो दोस्तों बाहुबली द कंक्लूजन की हिंदी वर्जन में जो लाइफ टाइम कलेक्शन रही थी वो थी five one zero point nine nine crore. जी हाँ, यानी कि 510 करोड़ से ज्यादा की कमाई की थी इस फिल्म ने हिंदी वर्जन में, और ये एक रिकॉर्ड बना था, Highest Grossing Hindi Film जो ये रही थी दोस्तों। उसके बाद अब बात करें पठान की, तो ग्लोबली 1026 करोड़ जो है वो इस फिल्म ने कमा लिए हैं, जिसमें से आ, इंडिया में से ही लगभग 640 करोड़ जो है इंडिया में से ही कमाए हैं। ग्लोबली जो है हजार करोड़ से ज्यादा का बिजनेस कर लिया है और हिंदी वर्जन में पठान का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है दोस्तों। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।